हेलो फ्रेंड्स, कार में अगर नॉइस आ रही है या फिर माइलेज का इशू है या क्लच कुछ हार्ड हो गया है तो ज़रूरी नहीं कि सारे पार्ट्स ही कुछ ना कुछ ख़राब हो, कुछ ना कुछ चेंज करने के बाद ही प्रॉब्लम सॉल्व हो। कई बार ऐसा होता है कि बिना किसी पार्ट्स के चेंज किए भी वो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, लेकिन ज़रूरत होती है हमको एक्यूरेट पॉइंट पे पहुंचने की। जब हम उस एक्यूरेट पॉइंट पे पहुँच गए कि हाँ प्रॉब्लम यही है, तो फिर हमको अंदाजे से कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती। मोस्टली होता यही है कि लोग टाइम नहीं देते और अंदाजे से बोल देते हैं साहब ये ख़राब है, ठीक है चेंज कर दो, ये ख़राब है चेंज कर दो, किसी ना किसी में तो फॉल्ट निकल ही जाएगा। लेकिन कई बार हम अपने वो पार्ट भी चेंज कर बैठते हैं जिनको चेंज करने की अभी ज़रूरत ही नहीं थी। तो इसी तरह से प्रॉब्लम इस गाड़ी में, गाड़ी की सर्विस करने वाला हूँ। सर्विस में तीन चार प्रॉब्लम नोटिस हुई है, जिसमें से कि एक प्रॉब्लम स्टेयरिंग टर्न करने पे नॉइज़ की भी है। स्टेयरिंग टर्न करने पे थोड़ा सा हार्ड होता है और वो कई बार नॉइज़ कर रहा होता है। तो चलिए पहुँचते हैं नॉइज़ की जड़ पे, कार लिफ्ट करते हैं पहले। अब सबसे पहले तो ये दोनों व्हील हटा के हमको अलग रख लेने हैं। एक तरफ का व्हील उतार दिया, दूसरी साइड का भी व्हील उतारना है क्योंकि हमको दोनों साइड से चेक करना है। व्हील को नीचे रखते हैं गाड़ी के। पर्पस सेफ्टी रीजन, कभी कोई काम कर रहे हैं, अगर इन केस कभी कुछ फेलियर होता है तो एक <laughs> ये भी बचा हुआ रहेगा, ठीक है। अब हमको स्टीयरिंग एंड अलग करना है हब से। लॉक निकाल दिया है, डब्ल्यू डी फोर्टी पहले ही मैंने यहाँ पे लगा के रखा था। ये आ गया जी बाहर। जॉइंट को अलग करने का पर्पस फाइंड करना कि नॉइस यहाँ से ऊपर है या फिर यहाँ से नीचे की तरफ है। थोड़ा सा यहाँ भी डाल देंगे डब्ल्यू डी फोर्टी, बस इसको अलग कर देंगे। अब इससे क्या हमारा ये एंड भी चेक हो गया, ये वाला एंड ठीक है, ये देख रहे हैं आप धीरे से आ रहा है, एकदम से अगर गिर रहा होता तो बिल्कुल ख़त्म होता। और ये एंड लगभग अभी चल सकता है, मतलब जब चेंज होगा तो दोनों एक साथ ही होंगे। अभी इसकी वजह से कोई नॉइस नहीं है, ठीक। दूसरी तरफ हैडी तुम क्या कर रहे हो बेटा? खेलो, चलो खेलो। और ये काम नहीं करना है, आ जाओ काम करते हैं, आओ आओ। ये देखो, ये देखो यहाँ पे, ये देखो, नीचे बैठो, बैठो नीचे ऐसे, यहीं बैठो, ऐसे नीचे बैठो, हाँ बैठो बैठो, हाँ हाँ ये देखो, अरे एडी देखो ऐसे बैठता है ये, और वाइट कपड़ा पूरा गंदा। ये देखो ये बोल्ट खोल रहे हैं ना, और इसको भी अब चेक कर लेते हैं।
इसकी कंडीशन उससे थोड़ी सी बेटर है, लगभग वैसा ही है। ठीक, अब ये हिला के देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बताना ज़रूरी है कि इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है कारपीएम ने। कारपीएम स्कैनर आते हैं, इसके गैराज वाले इसको यूज़ करते हैं अपने कार के फॉल्ट कोड स्कैन करने के लिए। लेकिन अब कारपीएम सिर्फ स्कैनर ही नहीं, कार्स के स्पेयर पार्ट भी अवेलेबल कराते हैं। इनका एक एप्लीकेशन है Garage Pro के नाम से, उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके वहाँ पे आपको बहुत सारी वैरायटी के अलग-अलग तरह के स्पेयर पार्ट मिलते हैं। स्पेयर पार्ट वहाँ पे ऑर्डर कर सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि यहाँ पे बॉश, मिंडा और हेला जैसे बड़े-बड़े ब्रांड्स पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है, जो कि लोकल मार्केट में पॉसिबल नहीं है। और ये एक बी टू बी एप्लीकेशन है, आप चाहें तो इसको एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर सिंपल इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और अपना ऑर्डर बुक कर सकते हैं। और अगर वो स्पेयर पार्ट आपकी कार में फिट नहीं बैठते या कुछ प्रॉब्लम लगती है तो उसको रिटर्न करके आप अपना रिफंड भी ले सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे। अब क्योंकि स्टीयरिंग का कनेक्शन वहां से हट गया, अब जब हम हिला रहे हैं अगर नॉइस मिलती है तो हमको इसी तरफ से मिलेगी, यानी कि इस शॉकर की होगी, और यहाँ नहीं मिलती तो फिर स्टीयरिंग घुमा के देखेंगे। ऊपर से ये इसकी नॉइस किस कंडीशन में, दूसरी तरफ चेक करते हैं जी। ये ठीक है, कोई इतना जाम नहीं है ये। दूसरा यहाँ से ऐसी कोई नॉइस नहीं है। इधर से थोड़ी नॉइस है, देख रहे हैं ये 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 कभी-कभी स्टीयरिंग घुमाते समय कर रहा होगा। चलो एक बार देखते हैं इसका सलूशन क्या हो सकता है। अगर माउंटिंग खोलना पड़ा तो फिर पूरा शॉकर ही खोलना पड़ेगा, लेकिन जाम बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़ी बहुत है। जाओ तुम खेलो बेटा, है ना, खेलो। एडी को मैंने बोल दिया था बैठो, तो एडी यहीं बैठ गया था। खेलो खेलो, हाँ।
अभी देखो नॉइस चली गई, ये देखो। ये एक्चुअल में क्या है, ज़्यादा टाइम खड़ी रहती है गाड़ी। इस कंडीशन में होता क्या है कि शॉकर माउंटिंग थोड़े से वो जाम होने लगे थे, रबड़ वहाँ घिस रही थी, थोड़ा सा लुब्रिकेशन किया मैंने ऊपर और ये नॉइस चली गई। ये जो स्टीयरिंग टर्न करने में नॉइस आ रही थी वो ये थी, ठीक। तो फिलहाल अभी मुझे शॉकर खोलने की ऐसी कोई नौबत नहीं है, शॉकर भी ठीक कंडीशन में है, कोई लीक भी नहीं है, और बस ये थोड़ी सी नॉइस थी ये चली गई। लेकिन हाँ, चेक ज़रूर हो गया कि नॉइस है कहाँ से, कहीं कुछ और प्रॉब्लम तो नहीं है। साथ में ये बॉल जॉइंट भी चेक हो गए।
लुब्रिकेशन करते समय वीडियो मुझसे रिकॉर्ड नहीं हो पाई, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि हमारी प्रॉब्लम छोटे से एफर्ट से चली जाती है, ज़रूरत नहीं होती कुछ parts को चेंज करने की। और आज की इस वीडियो का मकसद भी यही था। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और हाँ, मन में कोई सवाल आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.